इस video में हम ये देखेंगे कि Visiting Card का साइज़ क्या होता है। Visiting Card का साइज़ होता है 3.5 inches to the wide and height 2.525। तो ये साइज़ होता है। हम एक नया डॉक्यूमेंट लेंगे, एक न्यू फाइल क्रिएट करेंगे और उस न्यू फाइल में यूनिट चेंज करते हुए, जैसे हम इंचेस यूज़ कर रहे हैं तो इंचेस यूनिट चेंज करते हुए 3.50, 2.25 लेते हैं और एक ब्लीड एरिया इसका छोड़ना होगा, जो एरिया हमें प्रिंट, जहाँ पे हमारा टेक्स्ट वगैरह प्रिंट ना हो उसे हम ब्लीड एरिया कहते हैं कि भाई वो नॉन प्रिंटेबल एरिया होता है। तो वहाँ हम कुछ भी ड्रॉ ना करें, डिज़ाइन ना करें, उसके लिए हम एक मार्जिन कर मार्किंग कर देंगे, या आप इसको मार्जिन कह सकते हैं। मार्जिन सेट करना, तो कार्ड में भी प्रिंटेबल एरिया का मार्जिन सेट करना हो, ब्लीड एरिया सेट करना हो, तो उसके लिए हम यहाँ पे ही point one two, point one two का ऐसा ब्लीड एरिया जनरेट कर देंगे। ओके, सी एम वाई के यूज़ किया जाएगा अगर हम मल्टी कलर प्रिंटिंग करवा रहे हैं कार्ड को मल्टीपल क्वांटिटीज़ में और मल्टीपल प्रिंटिंग करवा रहे हैं तो सी एम वाई के यूज़ करेंगे। अदरवाइज हम अपने ही कार्ड शीट में अपने ही प्रिंटर से, नॉर्मल लोकल प्रिंटर से निकाल रहे हैं तो आप आर जी बी लें या सी एम वाई के लें, डजेंट मैटर। तो मैं यहाँ से सी एम वाई के यूज़ करता हूँ। अगर मुझे इसको डिज़ाइन को स्क्रीन पे प्रेजेंट करना होता या व्हाट्सएप के थ्रू भेजना होता, मोबाइल पर भेजना होता, तो मैं यहाँ से आर जी बी ले सकता था। तो हम यूज़ करेंगे श्यान मेजेंटा येलो कलर का एक colour theme. Okay, D P I three hundred P P I pixel per inch, create. तो कुछ इस तरह से एक कार्ड का लेआउट, एक आर्ट बोर्ड हमारे पास आ जाएगा। इस आर्ट बोर्ड में हमें जो ये व्हाइट एरिया जो दिखाई दे रहा है ये हमारा प्रिंटेबल एरिया है कि भाई जो कुछ भी हम डिज़ाइन करेंगे इस एरिया के अंदर ही रख के करेंगे। बेसिकली हमारा कार्ड का साइज जो है साढ़े तीन बाई सवा दो है, यानी कि three point five by two point two five इसकी विड्थ एंड हाइट है। हम वर्टिकल कार्ड भी डिज़ाइन कर सकते हैं और हॉरिजॉन्टल भी कर सकते हैं। तो जैसे कि मैंने एक video में बताया है हॉरिजॉन्टल, इस video में हम ये ले लेते हैं कि इसको हम कार्ड को वर्टिकल कैसे डिज़ाइन करेंगे। तो वर्टिकल डिज़ाइन करने के लिए हम या तो इसको आर्ट बोर्ड को रोटेट कर सकते हैं या फिर एक नया आर्ट बोर्ड ले सकते हैं। तो let's say हम नया लेते हैं, नए में भी हम यहाँ क्या करते हैं 2.25 एक वर्टिकल में विड्थ की साइज डाल देंगे और हाइट में हम इसकी विड्थ वाली साइज पेस्ट कर देंगे। ब्लीड एरिया उतना ही रखेंगे, क्रिएट। तो हमारे पास अब क्या आ गया, कार्ड का आर्ट बोर्ड वर्टिकल डिज़ाइन आ गया। कुछ भी आप टाइप, या तो टाइप पहले कर लीजिए या बैकग्राउंड तैयार कर लीजिए पहले। तो जैसा भी है, मैं सिंपल सा एक काम ये करता हूँ कि फॉन्ट्स वगैरह यूज़ करते हुए, जैसे मैंने टाइम्स न्यू रोमन फॉन्ट लिया, इसको मैं पॉइंट साइज 10 रखता हूँ। यहाँ पे मैं नाम लिख देता हूँ, let's say this one. Text type करने के बाद इसको हम प्लेस करेंगे। ये हमारा प्रिंटेड एरिया है, यहाँ हम इसको ऐसे प्रेजेंट करेंगे, बोल्ड इटैलिक या ओनली इटैलिक, थोड़ा सा अच्छा दिख जाए ऐसे।
एक डिज़ाइन में हम ये लेते हैं कि भी एक एरिया डिफाइन करते हैं कि यहाँ कंपनी का लोगो हो, कोई भी कंपनी का लोगो हो, तो एक बॉक्स बना के मैं फ़िलहाल इसको प्लेस करता हूँ कि मुझे यहाँ एक लोगो क्रिएट करना, हम लोगो भी क्रिएट करेंगे यहाँ पे। और नेक्स्ट कंपनी नेम, अब वो डिपेंड करता है कैसे आप यूज़ करते हो। डब्ल्यू एस मैंने ये ऐसे टाइप किया, enter, WsCube Tech, center line, resize, font size, change its fonts, यहाँ से फॉन्ट यूज़ करेंगे। हमारे पास वैसे ज़्यादा फॉन्ट अच्छे हैं नहीं, बट फिर भी जो भी हमारे पास फॉन्ट अवेलेबल है हम उस फॉन्ट की हेल्प से टाइप करेंगे। इनको आपस में सेंटर लाइन करना हो आर्ट बोर्ड के तो ये चेक करेंगे। आर्ट बोर्ड को हम सेलेक्ट करें, इन दोनों को हम सेलेक्ट करते हैं, आर्ट बोर्ड के सेंटर में लेते हैं, वर्टिकल हॉरिजॉन्टल जो भी, जैसे मैं ये लेता हूँ हॉरिजॉन्टल लाइन, तो अब ये हो नहीं रहा कारण कि दो ऑब्जेक्ट मैंने सेलेक्ट किए हैं, आर्ट बोर्ड के अकॉर्डिंग नहीं हो रहा, तो यहाँ से इसको अलाइन टू सिलेक्शन ऑप्शन हटा के अलाइन टू आर्ट बोर्ड करने के बाद इसको हम अकॉर्डिंग टू आर्ट बोर्ड ऐसे अलाइनमेंट कर देंगे। ठीक है, अब मैं चाहता हूँ कि ये जो टेक्स्ट जो मैंने लिखा है इसको अलग से टाइप करते हैं, दो अलग-अलग टेक्स्ट बॉक्स लेते हैं ताकि फ्रीक्वेंटली हम इनको अप एंड डाउन कर सकें, जो गैप आ रहा है वो हम यहाँ से फ्रीक्वेंटली कम ज़्यादा कर सकें। देन अगेन वही अलाइनमेंट में जाते हैं, अलाइन टू आर्ट बोर्ड, सेंट्रली आपस में ये हो जाए। टेक्स्ट ऑल्ट शिफ्ट के साथ ऐसे, इसमें यहाँ नीचे की तरफ मैं कुछ और डिज़ाइन करना चाहूँ, जैसे यहाँ इसको रखा, कलर चेंज करते हैं, आउटलाइन नहीं दी है, ठीक है। इसको कंट्रोल शिफ्ट ब्रैकेट की हेल्प से नीचे की तरफ शिफ्ट करेंगे। टेक्स्ट थोड़ा बोल्ड ले लेते हैं, बोल्ड इटैलिक लेते हैं जिससे दिखाई दे। कलर इसका हम वाइट लेते हैं। ये एक मैंने ऊपर की तरफ रेक्टेंगल शेप लगाया है, नीचे भी यही मैं ऐड करता हूँ, इसको थोड़ा ऐसे स्क्वायर कर लेता हूँ। इसको ऑफसेट देंगे, प्रॉपर्टीज में जाने के बाद में हम यहाँ से ऑफसेट देंगे इसका <clears throat> ऑफसेट पाथ माइनस इसको 2.2 मीटर, 0.05 माइनस, प्रीव्यू ऑन है, कलर चेंज करेंगे, ओके, फिल कलर।
ये लिया हमने, इसका भी हम कलर चेंज करना चाहें कलर चेंज कर सकते हैं। रेड कलर लेते हैं इसमें थोड़ा सा, और कलर गाइड की हेल्प से हम रेड को थोड़ा डार्क करते हैं, इसमें थोड़ा ब्लैक मिक्स कर देंगे। ये थोड़ा डिफरेंट कलर लेते हैं, ब्लू कलर ऐसे, और ब्लू कलर को भी मैं ऐसे थोड़ा डार्कनेस लेवल ज़्यादा हो गया, ब्लैक हो जाएगा। कुछ इस तरह से दो कलर में मैंने ये टाइप किया है। ये मैंने लोगों के लिए जगह छोड़ रखी है। यहाँ मैं चाहूँ तो कुछ भी पेन टूल से मैं क्रिएट कर सकता हूँ। जैसे मैंने पिछले कार्ड में बनाया था इसी तरह से मैं इसमें भी ऐसा बना सकता हूँ। इनको मल्टीपल ऐसे टाइम डुप्लीकेट कर सकता हूँ and then control D to duplicate them, control D. जैसे मैंने अभी मूव किया तो उसको कंट्रोल डी करने पर इसी स्टेप को रिपीट करेगा। ऑल्ट एंड ड्रैग, तो कुछ इस तरह से यहाँ बॉटम में बनाया, इसी को मैं डुप्लीकेट करते हुए ऑल्ट के साथ ड्रैग करते हुए वर्टिकली एंड हॉरिजॉन्टली कलर चेंज करेंगे, सेम कलर नहीं रखेंगे हम, थोड़ा बैकग्राउंड से सिमिलर। अब हम टेक्स्ट को सेंटर लाइन कर सकते हैं इसके आगे तक, आर्ट बोर्ड के सेंटर में अलाइन हो जाए, सेंटर। ठीक इसी तरह से नीचे भी हम यही थोड़ा सा ऊपर वाले से थोड़ा डार्क रखेंगे और एक इसमें ये करेंगे, ऑल्ट के साथ ड्रैग करते हुए डुप्लीकेट करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट ब्रैकेट से बैक साइड, बैक साइड में शिफ्ट करेंगे, वाइट कलर ऐड करेंगे, इन दोनों को इसके बैक साइड में, तो ये थोड़ा सा शेडेड हो जाएगा। ज़्यादा हमने गैप दे दिया इसको थोड़ा, तो ये डिस्प्ले होने लग जाएगा। और ये कलर हमने थोड़ा लाइट, लाइट करना है तो हम ऐसे लाइट कर देंगे, जिससे हमने ये जो सेट किया है कलर मल्टी कलर का कार्ड इस तरह से हम तैयार कर सकते हैं। यहाँ हमें लोगो लगाना है, तो अब लोगो कुछ भी हो सकता है। लोगो बनाने का तरीका ये है कि आप इसको आप, अ, क्लिप आर्ट की हेल्प से यूज़ कर सकते हैं, सिंबल की हेल्प से यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ से लेता हूँ सिंबल पैलेट ओपन करते हैं।
Symbol palette and open symbol library, logo elements, इसमें कुछ लोगो एलिमेंट्स हैं, वेक्टर पैक हैं। जैसे मैं शील्ड का कोई एक लोगो रखना चाहता हूँ तो मैं यहाँ से वेरियस टाइप्स ऑफ शील्ड्स दे रखी हैं, ये शील्ड यूज़ करूँगा। ड्रैग एंड ड्रॉप, रिसाइज, इससे मैंने यहाँ पे ऐसे प्लेस कर देना है, लाइन कर देंगे सेंटर लाइन। तो ये मैंने लिया। अब जैसे ये नेम जो मैंने टाइप किया तो मैं इस नेम को ही यहाँ अंदर की तरफ शिफ्ट कर सकता हूँ। कंट्रोल शिफ्ट ब्रैकेट की हेल्प से इसको हम अपर साइड में चेंज करेंगे, थोड़ा सा स्ट्रेच कर सकते हैं हॉरिजॉन्टली वर्टिकली, ये इसके साथ में हम ऐसे लगाएंगे। आउटलाइन ऑन करेंगे, 1 point, change its colour, outline का कलर चेंज करेंगे, थोड़ा उससे हाईलाइट हो जाए। अब बात आती है कि हमें ये जो सिंबल ऐड किया है शील्ड टाइप का, इसमें कलर चेंज करना है, तो इस पर डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने पर ये इसके एडिटिंग मोड में चला जाएगा। देखिए ये एडिटिंग मोड में आ गया। ईच एंड एवरी ऑब्जेक्ट पे ये हाईलाइट कर रहा है, माउस पे ले जाने पर अनग्रुप करेंगे, ऑब्जेक्ट मेन्यू अनग्रुप, तो क्या क्या अनग्रुप हुआ देखेंगे हम। डबल क्लिक, वापस हम इसके अंदर आ गए, अनग्रुप अगेन, ये क्या क्या अनग्रुप हुआ, पूरा है, अभी भी अनग्रुप नहीं हुआ, अगेन अनग्रुप, अगेन अनग्रुप, जितनी भी लाइन्स हैं उन सबको अनग्रुप करेगा ये, ये जितनी भी लाइन है। तो अभी भी ये पूरी तरह से अनग्रुप नहीं हुआ। डबल क्लिक करेंगे, ये हो गया एक सिंगल। यहाँ मैं कलर देता हूँ, जैसे मैंने टेक्स्ट में जो ब्लू कलर दिया है तो वही कलर मैं यहाँ यूज़ करना चाहता हूँ, तो ये कलर मैं कलर गाइड से लेते हुए ये, ये थोड़ा ब्लू था, ऐसे चेंज। आई ड्रॉपर टूल से मुझे ये कलर लेना है, ये कलर ले दूंगा। नया भी बना सकते हैं और सेम भी यूज़ कर सकते हैं। डबल क्लिक करके हम इससे वापस ऐसे बाहर आ जाएंगे। तो ये कुछ इस तरह से कलरफुल, यहाँ पे मुझे कलर यूज़ करना है सेम ब्लू कलर, तो ये कलर यहाँ से उठाया जा सकता है और यही कलर मुझे यहाँ नीचे बाउंड्री में करना है, सेम कलर, थोड़ा सा कलर का सिमिलरिटी होनी चाहिए। इससे पहले मैंने बनाया था ब्राउनिश शेड में, इस बार मैंने इसको थोड़ा ब्लू शेड के अंदर ले लिया, थोड़ा इससे मैं। अब यहाँ हम क्या लिख सकते हैं, एड्रेस लिख सकते हैं। कलर थोड़ा सा एडिट करते हैं, यस। इनमें भी हम चेंज करना चाहें तो चेंज कर सकते हैं। डार्क कलर मोड ले लेते हैं इसमें, आई ड्रॉपर टूल से हम कलर उठाएंगे, देन इसी को हम डार्कनेस लेवल पर ले आएंगे, सॉरी कंट्रोल जेड, ये।
तो ये तरीका है कोई भी, अब मैंने एक लेस से कुछ भी जो मेरे माइंड में आ रहा था मैंने क्रिएट कर दिया। एक तो होता है कि कोई डिज़ाइन लेकर के उसको बैकग्राउंड में रख करके उसी का जैसा वापस बनाना और थोड़ा बहुत कलर चेंज करके एक नया डिज़ाइन तैयार करना। एक होता है बिल्कुल फ्रेश, कहीं से भी कुछ भी हमें कुछ नहीं, हमने जो सेट किया माइंड में कि भी मुझे इस तरह से डिज़ाइन चाहिए, सिंबल हमारे पास है और उनकी हेल्प से मैं एक अरेंज करके कार्ड तैयार कर सकता हूँ। तो ये तरीका है कि हम नया डिज़ाइन बनाना चाहें तो नया बना सकते हैं, प्री डिफाइंड डिज़ाइंस के अंदर एडिटिंग करके एक नया लुक दे सकते हैं। टेक्स्ट हम टाइप करेंगे, यहाँ से एड्रेस लिखना है यहाँ पे, जैसे मान लीजिए, तो यहाँ पे मैं टेक्स्ट फॉन्ट यहाँ पे चेंज कर देता हूँ। फॉन्ट की साइज़ आठ या दस रखी जाएगी, बोल्ड कर सकते हैं, इटैलिक कर सकते हैं, जैसे भास्कर सर्कल दो लाइन में भी किया जा सकता है, डिपेंड करता है कैसा आपने, जैसे इससे पहले मैंने जो वीडियो में बनाया था वाइड कार्ड बनाया था, इस बार मैंने वर्टिकल कार्ड लिया है, तो मैं टेक्स्ट अरेंजमेंट भी उसी वर्टिकल फॉर्म में ही करूँगा। तो यहाँ से अलाइनमेंट में आते हैं, वापस इसको हम अलाइन करते हैं, पैराग्राफ अलाइनमेंट करते हैं, टेक्स्ट की अलाइनमेंट रेगुलर में अगर थोड़ा नहीं दिख रहा है तो हम इसको बोल्ड कर सकते हैं। फॉन्ट साइज हमने आठ लिया है, रिवर्सिंग करना चाहें रिवर्स कर सकते हैं, डार्क ब्लैक कलर लेना चाहें तो डार्क ब्लैक कलर में भी ऐसे शो कर सकते हैं, सेंटर में भी कर सकते हैं। ये होता है एक Business Card तैयार करना, आइदर हॉरिजॉन्टल और vertical. That's all for this video. Thank you friends.